नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dinesh कुमार चारण। आप सबका इस YouTube चैनल हिन्दी साहित्य का अध्ययन में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे इस चैनल हिन्दी साहित्य का अध्ययन को सब्सक्राइब करें। अगर मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो आपको पसंद आते हैं तो उसे लाइक करें और लोगों के साथ भी उसे शेयर करें। इस प्रश्नोत्तरी श्रृंखला के माध्यम से मैं आपके सामने प्रत्येक टॉपिक को बारीकी के साथ प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा। ऐसे प्रश्नों का निर्माण किया जाएगा जिन्हें प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने की ज़्यादा संभावनाएं रहती हैं। मेरा उद्देश्य रहता है कि कम से कम प्रश्नों के माध्यम से और ज़्यादा से ज़्यादा सामग्री आपके सामने प्रस्तुत कर सकूं, ताकि आपको आसानी से ये बातें समझ में आ सके और आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा को आसानी से पास कर सकें। और मेरी ये इच्छा है कि एक दो दिन में अगर एक हज़ार सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो मुझे भी वास्तव में लगता है कि मेरा यूट्यूब पर इस प्रकार से वीडियो बनाना सार्थक होगा। और अन्यथा मुझे ऐसा लगता है कि आपकी इस इन चीज़ों में कोई दिलचस्पी नहीं है। वास्तव में आप चाहते हो कि मैं इसी तरह से वीडियो बनाता रहूं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करने का कार्य करें। मैं ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छे से अच्छे वीडियो बनाऊंगा, आपके सामने सामग्री को और ज़्यादा विस्तार से लाने का प्रयास करूंगा। तो आपसे मेरी एक अपील है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लोगों तक भी इस बात को पहुंचाया जा सके। चलिए दोस्तों, आज की प्रश्नोत्तरी शुरू करने से पहले मैंने एक कल आपको प्रश्न पूछा था कि आस्था और सौंदर्य नामक रचना है वो किसकी है। वो एक निबंध संग्रह है, आलोचनात्मक पद्धति में लिखा गया है और ये रामविलास शर्मा जी का निबंध संग्रह है जो उन्नीस सौ इकसठ में प्रकाशित होता है। तो उसका उत्तर था रामविलास शर्मा, डॉक्टर रामविलास शर्मा। आज का प्रश्न है, सरस्वती कंठाभरण नामक काव्यशास्त्रीय ग्रंथ के रचनाकार कौन है? सरस्वती कंठाभरण नामक काव्यशास्त्रीय ग्रंथ के रचनाकार कौन है? आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। चलिए आज की प्रश्नोत्तरी शुरू करते हैं। आज की प्रश्नोत्तरी आधारित होगी काव्य गुण पर। काव्य गुण क्या होते हैं? काव्य की शोभा को बढ़ाने वाले, शोभा में वृद्धि करने वाले तत्व हैं, उसे हम काव्य के गुण कहते हैं। काव्य के सौंदर्य को बढ़ाने वाले, काव्य की शोभा को बढ़ाने वाले तत्व है वो काव्य गुण कहलाते हैं। काव्य गुण से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं वो सब मैं आपके सामने यहाँ रखूंगा, सबकी व्याख्या आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है, भोजराज ने गुणों की संख्या कितनी मानी है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कभी-कभी भी एग्जाम में पूछा जाता है।
भोजराज ने गुणों की संख्या चौबीस मानी है। कितनी मानी है? गुणों की संख्या चौबीस मानी है। बीस गुणों की संख्या कौन मानते हैं? आचार्य वामन मानते हैं। वामन कितनी मानते हैं? बीस गुण मानते हैं। हालाँकि ये गुण के दो भेद करते हैं, शब्दगत और अर्थगत। शब्दगत के अंतर्गत दस और अर्थगत के अंतर्गत दस, इस प्रकार से वो बीस गुण मानते हैं। तीसरा है दस गुण मानने वाले भरतमुनि और दंडी। भरतमुनि ने और दंडी ने दस दस गुण मानते हैं और सर्वमान्य रूप से जो भारतीय काव्य शास्त्र में गुणों की संख्या मानी जाती है वो तीन मानी जाती है। अगला प्रश्न है, भारतीय काव्य शास्त्र में गुणों की संख्या तीन किसने मानी है? तो तीन किसने मानी है? सबसे पहले तो आनंद वर्धन मानते हैं और इस विकल्प में आचार्य मम्मट है, तो आनंदवर्धन के बाद आचार्य मम्मट है वो गुणों की संख्या तीन मानते हैं। इस प्रकार से आनंदवर्धन और मम्मट दोनों ही गुणों की संख्या कितनी मानते हैं? तीन मानते हैं। तो ये तो आपको पता होगा, मैंने ऊपर बता ही दिया है कि भरतमुनि दस मानते हैं, दंडी दस मानते हैं और वामन बीस मानते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, संयुक्त अक्षर का नगण्य प्रयोग किस गुण की विशेषता है? मतलब संयुक्त अक्षरों का न के बराबर प्रयोग कौन से गुण में किया जाता है? तो माधुर्य गुण में संयुक्त अक्षरों का प्रयोग न के बराबर होता है। तो मतलब वहां पर संयुक्त अक्षर का प्रयोग बिल्कुल कम मात्रा में होता है। ठीक है, उसके बाद में अगला प्रश्न है, निम्न में से किस रस के अंतर्गत माधुर्य गुण का समावेश नहीं होता है? तो वीर रस है जिसका संबंध माधुर्य गुण से नहीं होता है। मतलब श्रृंगार रस, करुण रस और शांत रस, इन तीनों रसों के लिए कौन सा गुण होता है? माधुर्य गुण होता है। ये तीन है, तीनों रस है, इसमें माधुर्य गुण का समावेश होता है, लेकिन वीर रस में माधुर्य गुण का समावेश नहीं होता है। और इसके अंतर्गत किसका होता है? ओज गुण का समावेश होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, समास युक्त शब्दों का प्रयोग किस गुण की विशेषता है? ज्यादा से ज्यादा समास युक्त शब्दों का प्रयोग ओज गुण की विशेषता है। ओज गुण में समास युक्त शब्दों का प्रयोग होता है और इसमें संयुक्त अक्षर शब्दों का प्रयोग भी होता है। संयुक्त अक्षर का प्रयोग ओज गुण में बहुल मात्रा में होता है। इसके साथ साथ समास युक्त शब्दों का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से ओज गुण का प्रयोग किस रस के अंतर्गत नहीं होता है? तो आपको क्या लिखना है यहाँ पर? श्रृंगार रस के अंतर्गत ओज गुण का प्रयोग नहीं होता है। वीर रस, रुद्र रस, भयानक रस और चौथा है विभत्स रस। चार रसों के अंतर्गत ओज गुण का समावेश होता है। वीर रस, रुद्र रस, भयानक और विभत्स, जबकि श्रृंगार के अंतर्गत इसका नहीं होता है।
अगला प्रश्न है, सहज सरल शब्दावली का प्रयोग किस गुण की विशेषता है? सहज और सरल शब्दावली का प्रयोग है वो प्रसाद गुण की विशेषता है। प्रसाद गुण में सहज और सरल भाषा का प्रयोग किया जाता है, मतलब ऐसी शब्दावली जो आसानी से किसी को भी समझ में आ जाती हो। अगला प्रश्न है, किस आलोचक ने गुणों को रसाश्रित माना है? तो रस के आश्रित आचार्य रामचंद्र शुक्ल ये मानते हैं कि गुण है जिसका संबंध रस के आश्रित होता है, मतलब रसों के आश्रित होता है। और डॉक्टर श्याम सुंदर दास क्या मानते हैं, ये एक शैली का गुण, मतलब गुणों को शैली के अंतर्गत मानते हैं कि ये शैली है, पद्धति है। अगला प्रश्न है, हिमाद्री तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, इस पंक्ति में कौन सा गुण है? इस पंक्ति में ओज गुण है। ओज गुण में जैसा कि ऊपर बताया गया था कि संयुक्त अक्षरों का प्रयोग ज्यादा होता है और माधुरी में बहुत कम होता है, जबकि ओज, ओज गुण में संयुक्त अक्षर का बहुत ज्यादा होता है। तो ये पंक्ति आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हिमाद्री तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, ये पंक्ति जयशंकर प्रसाद के नाटक चंद्रगुप्त से ली गई है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस आचार्य ने माधुर्य का अर्थ श्रुति मधुरता माना है? तो श्रुति मधुरता आचार्य भरत मुनि जी मानते हैं और वो ये मानते हैं कि श्रुति की मतलब सुनने में बहुत ज्यादा मधुरता आती है, तो वो माधुर्य गुण के अंतर्गत उसका समावेश होता है। आज के लिए इतना ही। आपका बहुत बहुत।